हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आज हम एक्स्प्लोर करने वाले हैं भारत के कैसे शहर को जिसे इस्ट का मैंचेस्टर और लेधर सिटी के नाम से पूरे भारत में जाना जाता है अब तो आप समझी गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं कानपुल शहर की कानपुल भारत के उत्तर प्रदेश राज में इस्थित एक मेजर इंडरस्ट्रियल और कमर्शियल शहर है जो राज की वित्य राजधानी भी है और द्योगिक द्रिश्टिकून से देखा जाए तो भारत में चेन्ने के बाद चमडे का सबसे जादा उत्पादन कानपुल में ही होता है जिस वज़े से इस शहर को लेदर सिटी के नाम से भी जाना जाता है करीब साथ बिलियन डॉलर जीडिपी के साथ कानपुर में बिस्किट, कैमिकल और टेक्स्टाइल इंदस्ट्री के साथ-साथ यहां इंडियन इंस्टिटूट अफ टेकनोलिजी और भारत का एक मात्र इंडियन इंस्टिटूट अफ पल्सिस रिसर्च सेंटर भी मौजूद है कानपुर अपनी समरिध सांस्कृतिक विरासत, मशूर बाजार, सुन्दर पार्क और बगीचे के लिए जाना जाता है जहां जजबाओ घाट, बिथूर, म्यूजियम, भीतरगाओ मंदिर, नाना राओ पार्क और भारत की पहली उन मील जो लाल इमिली के नाम से भी मशूर है जैसे अतिहासे का स्थल है साथी तेजी से होते शहरी करने के चलते, कानपूर में बाल्स, शॉपिंग्स और एंटर्टेन्मेंट के भी कई ओप्शन अवेलबल है बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर डिवलपमेंट की तो मेट्रो सिस्टम के साथ-साथ कानपूर गाजियाबाद एक्स्प्रेस वे और कानपूर डिफेंस कोरिडोर के कंस्ट्रक्शन के कारण कानपूर भारत में तीजी से विक्सित हो रहे शहरों में 22 अस्थान पर है और कानपूर शहर को स्मार्ट सिटी मिशन में भी शामिल किया गया है गंगा नदी के किनारे इस्थित कानपूर शहर लगभग 890 स्क्वार किलोमेटर एरिया में फैला हुआ है जहां करीब 45 लाख लोग रहते हैं और कानपूर में रहने वाले लोगों को कनपूरिया भी कहते हैं जो ज़्यादातर हिंदी, भोजपूरी और अवधिभाशा में बातें करते हैं कानपूर शहर अच्छी ट्रेन कनेक्टिविटी और डोमेस्टिक एरपोर्ट के चलते भारत के लगभग सभी राजों से अच्छी तरह से जुड़ा है अगर यहां के खाने की बात करें तो कानपूर की शाही कचोरी ठगू के लड़ू, बदनाम कुल्फी पूरे भारत में प्रसिद्ध है त्वाशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आप भी अपने शहर का वीडियो चैनल पर देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने शहर का नाम कॉमेंट करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद प्रण चैनल को सब्सक्राइब और बादें झाल झाल